Welcome to Success Plus Academy. I am your friend Ghanshyam Dhangar. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑटो और ड्रोन सेक्टर के लिए भारत सरकार एक PLI scheme लाई है। इसको हम समझेंगे। इसमें 26,000 करोड़ रुपए के लगभग जो भारत सरकार ने घोषणा की है। तो ये स्कीम क्या है, ये क्या स्कीम है, कैसे काम करेगी, इसके सब पार्ट्स क्या हैं, क्या फ़ायदा होगा और इंडस्ट्री को क्या नुकसान है, क्या फ़ायदा है, आगे की सोच क्या है, वो सब इस वीडियो में हम समझेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो अब हम देखते हैं ये स्कीम क्या है। गवर्नमेंट ने 26,000 करोड़ रुपए की PLI scheme की घोषणा की है जो ऑटो सेक्टर के लिए है स्पेशली, और इसमें 120 करोड़ जो है ड्रोन सेक्टर के लिए भी मंजूर किए गए हैं। ड्रोन सेक्टर मतलब इंडिया में ड्रोन बने, खुद ही इंडिया में इक्विपमेंट्स कंपनियां बनाए और उनसे ड्रोन्स का निर्माण करे। अब ये प्रेशर इस drone industry पर भी क्यों दिया जा रहा है? तो फ्रेंड्स, आपको हाल ही में कुछ महीनों में जम्मू कश्मीर में इंडियन जो एयरपोर्ट है या आर्मी के जो एयर बेसेज हैं उन पर ड्रोन अटैक्स के बारे में खबरें पढ़ने को मिली होगी। तो सरकार उससे भी चिंतित है और भारत सरकार तो खुद भी चाहती है कि ड्रोन्स जो हैं वो इंडिया में ही ज़्यादा बने और यहीं के मार्केट में यहीं के ड्रोन बनकर बिके भी। तो इसी को हम इस वीडियो में समझते हैं, देखते हैं क्या है पूरी स्कीम। तो गवर्नमेंट ने वेंसडे को अनाउंस किया 26,058 करोड़ रुपए का PLI scheme, या क्या है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। ये है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, मतलब प्रोडक्शन जितना आप उत्पादन करेंगे उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पर इंसेंटिव मिलता जाएगा। अब ये स्कीम जो है ये ऑटो कंपोनेंट इंडस्ट्री और drone industry के लिए है कुल मिलाकर। तो एक तो जहाँ पर पूरी तरह से वाहन तैयार हो वो ऑटो कंपोनेंट, मतलब कोई भी चार पहिया वाहन तैयार हो रहा है तो उसका जो अलग अलग कंपोनेंट्स बनाने वाली कंपनीज है उनके लिए, और drone industry इनके लिए भी ये रहेगा। तो प्रोडक्शन बेसिस पर ये होगा। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, तो सरकार कह सकती है यहाँ स्पेशली जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल पर हम ध्यान देने की बात अधिकतर यहाँ पर कर रहे हैं, और इसमें फॉसिल फ्यूल से जो चलने वाले जो वाहन है उनको नहीं जोड़ा गया है, ये हमको याद रखना है। अब ये क्यों हो रहा है ऐसा, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को हम बढ़ावा देना चाह रहे हैं, पर्यावरण अनुकूल वाहन हमारे यहाँ हो ऐसा हम चाह रहे हैं। तो जैसे कोई भी कंपनी कितने भी वाहन बनाती है, सरकार फिक्स कर लेती है कि अगर 5,000 वाहन वो बनाती है तो उनको प्रत्येक वाहन पर 15,000 रुपये का या 20,000 रुपये का इंसेंटिव हम देंगे। तो इससे कंपनियों को भी फ़ायदा मिलेगा और कंपनी भी यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगी ज़्यादा। जो पुरानी कंपनियाँ इस क्षेत्र में कार्य कर रही हैं उनको भी ये फ़ायदा मिलेगा, और अगर नई कंपनियाँ जो यहाँ पर निवेश करना चाह रही है, बाहर से आकर यहाँ पर निवेश करना चाह रही है, तो उनको भी ये फ़ायदा मिलेगा। तो इससे इंडिया में जॉब भी जनरेट होंगे, भारत सरकार का यहाँ पर टारगेट है कि कम से कम 5 लाख से अधिक जॉब्स को हम यहाँ पर जनरेट करें, तो लोगों को रोज़गार भी मिलेगा और भारत सरकार को भी इससे फ़ायदा मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर कितने किस क्षेत्र को अलॉट किए गए हैं, तो 25,929 करोड़ रुपए जो हैं वो ऑटो सेक्टर के लिए रखे गए हैं। स्पेशली ऑटो सेक्टर में यहाँ पर ऑटो और ऑटो पार्ट्स जो डेवलपर हैं उन दोनों को इंक्लूड किया गया है, जबकि 120 करोड़ रुपए जो है वो drone industry के लिए रखे गए हैं। हालांकि drone industry के लिए देखा जाए प्रेजेंटली तो ये कम है, पर फिर भी देखा जाए तो एक बूस्टअप तो इनको इससे ज़रूर मिलेगा। और PLI scheme से बहुत सारी ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजीज़ जो ग्लोबली हैं वो इंडिया में आएगी और इंडिया जो है वो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक ग्लोबल लीडर के रूप में भी उभर सके और यहाँ पर भी वर्ल्ड लेवल की जो कटिंग एज टेक्नोलॉजी है वो हमारे पास हो, यहाँ पर उस टेक्नोलॉजी से कार्स या ऑटोज़ डेवलप हों और उनका इंडिया में यूज़ भी हो और इंडियन मार्केट भी ग्रो करे, इस टाइप से सरकार का प्लान है। इसके अलावा इसको लाया क्यों गया, ये भी तो एक कारण है। तो ऑटो सेक्टर को बूस्ट देना, जो कॉस्ट डिसेबिलिटीज़ जो इंडिया में फेस करनी पड़ती है कंपनीज़ को मैन्युफैक्चरिंग के दौरान, उनको कम किया जा सके अगर सरकार इंसेंटिव्स देगी तो। जैसे कि प्रेजेंटली आपने देखा है कि फोर्ड ने घोषणा करी है इंडिया में जो है अपना संयंत्र बंद करने की। इसके अलावा पहले देखा जाए तो हार्ले डेविडसन भी घोषणा कर चुकी थी। अदर अदर कंपनीज जो कंपनीज यहाँ पर छोड़कर जाने की बातें कर रही है, तो ऐसा हो कि वो इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में यहाँ पर उतरे, यहाँ पर डेवलप करे कार्स को, यहाँ पर ऑटो सेक्टर को बढ़ावा दे और उन कंपनीज भी फ़ायदा उठाए और यहाँ के लोगों को रोज़गार भी मिले। इससे इंकरेजमेंट मिलेगा इंडस्ट्री को, नए फ्रेश इन्वेस्टमेंट्स यहाँ से आएंगे, देशी ग्लोबल सप्लाई चेन यहाँ पर बनेगी, जिसमें बहुत सारा फ़ायदा एडवांस ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी के रूप में इंडिया को भी मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर अगर लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आएगी तो जो कम इमिशन करेगी, और अगर ओनली यहाँ पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें और इलेक्ट्रिक कार्स भी यहाँ पर अगर बनती है, अच्छी बनती है, तो उसका फ़ायदा हमको मिलेगा। इसके अलावा ये स्कीम जो है ऑटो सेक्टर के लिए ओपन है, जो एग्जिस्टिंग ऑटोमोटिव कंपनीज हैं उनके लिए तो है ही सही, न्यू इन्वेस्टर्स भी अगर यहाँ पर आना चाह रहे हैं तो उनके लिए भी ये होगी। अब समझते हैं सब पार्ट्स ऑफ the PLI जो स्कीम है इसको। तो इसमें टू पार्ट्स हैं। पहला है चैंपियन OEM incentive scheme और दूसरा जो है वो है कंपोनेंट चैंपियन इंसेंटिव स्कीम। जो फर्स्ट स्कीम है इसके अंदर सेल्स वैल्यू को लिंक किया गया है, जो एप्लीकेबल है किससे, बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल से, जो बैटरी पर चलने वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनसे, और एक और है हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर चलने वाले जो व्हीकल्स हैं उन पर। जैसे दिल्ली में आपने सुना होगा जो कुछ बसें हैं DTC की, वो हाइड्रोजन फ्यूल पर चलती है।
अब दूसरा जो है, दूसरा पार्ट है इसका कंपोनेंट चैंपियन इंसेंटिव स्कीम, वो सेल्स वैल्यू लिंक्ड स्कीम है जो एडवांस्ड ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी कंपोनेंट्स के व्हीकल्स हैं उन पर कम्प्लीटली नॉक्ड डाउन जो टेक्नोलॉजी है, सेमी नॉक्ड डाउन है, kits, vehicle aggregators of two wheelers, three wheelers, passenger vehicles, commercial vehicles और ट्रैक्टर, ये सभी यहाँ पर दूसरा जो पार्ट है इसमें इंक्लूड किए गए हैं। इन पर भी इंसेंटिव सरकार देगी। तो एक बहुत ही अच्छा कदम भारत सरकार का ये माना जा रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, इस स्कीम की बात करें तो ऑटोमोटिव सेक्टर जो साथ में देखा जाए कि इसके लिए जो ऑलरेडी पहले से स्कीम लॉन्च की गई थी उसके भी 18,100 करोड़ इसमें मर्ज्ड हैं। Faster adoption of manufacturing of electric vehicles जिसको हम फेम बोलते हैं, उसमें 10,000 करोड़ पहले सरकार डिक्लेयर कर चुकी थी। ये भी इंडिया को एक बहुत ही अच्छा बूस्ट देगी। जो fossil fuel based automobile transport system जो है, जो वास्तविकता में देखा जाए तो पेट्रोल डीजल जो ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, तो उसके बजाय हम क्लीन एनर्जी पर शिफ्ट करें, इन्वायरमेंटल क्लीनर, सस्टेनेबल, एडवांस्ड और मोर इफिशिएंट इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं ये हम इंडिया में बना सके, ऐसी प्लानिंग भारत सरकार की पूरी तरह से यहाँ पर है। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर देखते हैं कि भारत में भारत सरकार जो ये स्कीम लाई तो इंडस्ट्री, इंडिया का जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसका इस पर क्या कहना है। तो इंडिया का जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उनका यहाँ पर अगर वास्तविकता उनका पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए तो उनके अनुसार ये स्कीम अच्छी है, सरकार का एक अच्छा कदम है। पर अगर आप सरकार ये सोच रही है कि केवल इस स्कीम के आने से ही एकदम से भारत में बहुत सारी इलेक्ट्रिक कार कंपनीज खड़ी हो जाएगी और वो इंसेंटिव के लिए ज़्यादा कार का निर्माण करने लगेगी, तो ऐसा एकदम से पॉसिबल होने वाला नहीं है। क्योंकि जैसे यहाँ पर जो भी सरकार चाहे 1 लाख रुपए उनको इंसेंटिव दे दे पर कार, जैसे अभी फिक्स नहीं है, इसके बारे में अभी आंकड़े नहीं आए हैं, तो जो भी इंसेंटिव दिया जाएगा, पर इलेक्ट्रिक कार वैसे भी देखा जाए तो 10 लाख से ऊपर की बनेगी। 1 लाख का लाभ के लिए कोई भी कंपनी 10,000 या सॉरी 10 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट डायरेक्टली नहीं करें, क्योंकि वे सबसे पहले तो ये देखेगी कि बाज़ार में मांग कितनी है, डिमांड के आधार पर ही कोई चीज़ बनाकर सप्लाई की जाती है। और इसी का फ़ायदा भारत सरकार को अगर उठाना है तो इंडस्ट्री सेक्शन जो है या इंडस्ट्री का रिएक्शन जो है वो यही है कि डिमांड पर यहाँ पर पूरी तरह से काम किया जाएगा। हालांकि PLI scheme का जो है सभी ने स्वागत किया है। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको इस पॉइंट पर क्लियरिटी भी हुई होगी। Thank you for watching.